हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Ziya. Welcome back to Ziyas kitchen and vlogs. तो जब भी हम कभी ट्रैवलिंग में होते हैं और खाने के लिए किसी होटल में रुकते हैं, हम खाने के लिए नॉन वेज वेज कुछ भी मंगाए, लेकिन उसमें एक कॉमन चीज़ ज़रूर मंगाते हैं, तो वो है दाल तड़का और jeera rice. तो आज मेरा Restaurant Style dal tadka और jeera rice खाने का मन हुआ, तो मैंने सोचा ये रेसिपी मुझे आपके साथ भी शेयर करनी बनती है। और सॉरी गाइस, एक्चुअली आज क्लाइमेट चेंज होने की वजह से मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, मुझे सर्दी हुई है, मेरा गला भी थोड़ा आवाज़ भी बैठा हुआ है, तो प्लीज़ मुझे थोड़ा सा संभाल के लेना और मुझे उम्मीद है आप मुझे ज़रूर संभाल के लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी Restaurant Style dal tadka और jeera rice की रेसिपी।
सबसे पहले हम यहाँ पे दाल देखते हैं। तो दाल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हाफ कप तुअर दाल ली है, 1/4 कप इतनी लाल मसूर दाल लेंगे और 1 टेबलस्पून भर के हम मूंग दाल लेंगे और इन सबको अच्छे से पानी में 2-3 बार वॉश करके ले लेंगे। दालों को अच्छे से वॉश करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनमें से जो धूल वगैरह होगी वो निकल जाएगी। और धोए हुए दाल के पानी को फेंकने से अच्छा आप आपके पौधों में डाल सकते हैं। दाल को वॉश करने के बाद अच्छे पानी में दाल को हम भीगने रख देंगे और अब हम इसको कुक करने लेंगे। तो उसके लिए मैंने गैस पे एक कुकर रखा है और जो हमने अच्छे से वॉश करके दाल रखी हुई थी भिगो के, वो सारी की सारी पानी के साथ ही इसमें ऐड कर देंगे। दाल को हमने ऑलमोस्ट 1.5 कप पानी में भीगने रखा था और वही पानी यूज़ किया है हमने। तो अब हम इसमें सिर्फ 1 कप ही पानी ऐड कर देंगे और एक तेज पत्ता और 2 लौंग ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून इतनी हम यहाँ पे हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक ऐड करके थोड़ा सा ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल डालने से हमारा दाल सीटी से बाहर नहीं आएगा। और अब हम इसको प्रेशर कुकर लेंगे। मैंने यहाँ पे दाल को ज़्यादा टाइम भिगा के नहीं रखा था, इसलिए मैंने कुकर को सिर्फ 3 से 4 ही सीटी ली हूँ। सीटी होने के बाद हम कुकर को ठंडा करके उसमें बची हुई हवा निकाल के हम कुकर को खोल लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी दाल एकदम परफेक्ट कुक हो चुकी है। बस इसी तरह हमें हमारी दाल चाहिए। अब हम दाल को साइड में रख के यहाँ पे हम उसको तड़का लगाने लेते हैं। तो मैंने वहाँ पे एक बर्तन में 1 टेबलस्पून ऑयल और 1 टेबलस्पून इतना घी ऐड किया है। ये मेरा होममेड घी है। हमारा घी और ऑयल अच्छे से गर्म होते ही अब हम इसमें 1 टीस्पून इतनी ज़ीरा ऐड कर देंगे। 1 टेबलस्पून भर के मैंने लहसुन अच्छे से बारीक कट करके लिया है, वो ऐड कर देंगे। हाफ टेबलस्पून भर के मैंने अदरक को बारीक कट करके लिया है, वो ऐड कर देंगे। 1/4 इतनी हींग ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे।
अब हम इसमें एक छोटे साइज़ के प्याज को अच्छे से बारीक कट करके इसमें ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से फ्राई करके ले लेंगे। यहाँ पे मैंने कुछ फ्रेश करी पत्ता ऐड किए है। रेस्टोरेंट में ज़्यादातर दाल तड़के में करी पत्ता नहीं जाता है, मैंने ऐड किया है। एक सूखी लाल मिर्ची और हाफ टी स्पून यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर ऐड किए। हाफ टी स्पून भर के मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ऐड की है। हाफ टी स्पून भर के मैंने धनिया पाउडर ऐड की है और हाफ टी स्पून भर के यहाँ पे मैंने होममेड गरम मसाला ऐड किया है। कुछ हरी मिर्ची मैंने यहाँ पे बारीक कट करके ऐड करके इन सबको अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। और अब हम इसमें एक छोटे साइज़ का टोमेटो अच्छे से बारीक कट करके ऐड कर देंगे। टोमेटो मैंने यहाँ पे अच्छा पका हुआ लिया है। टोमेटो गलने तक हम इसको अच्छे से कुक करके ले लेंगे। स्पून के हेल्प से टोमेटो को अच्छे से दबा दबा के इसको पका के लेंगे। यहाँ पे हमारा सारा मसाला अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम इसमें हमने बॉईल करके रखी हुई दाल सारी इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। आप देख सकते हैं दाल की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट बनी है हमारी दाल तड़का। इस स्टेज पे आपको थोड़ा सा नमक टेस्ट करके लेना है। मुझे यहाँ पे थोड़ा सा नमक कम लगा, इसलिए मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। तो हमारी दाल एकदम तैयार है, लेकिन रेस्टोरेंट में ऊपर से डबल तड़का लगता है। तो अब हम इस दाल को साइड में रख के ऊपर से दूसरा डबल तड़का दे देंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक तड़का पैन लिया है और इसमें मैंने 2 टेबलस्पून इतना देसी घी ऐड किया है। हमें घी से धुआं आने तक घी को गर्म करके लेना है। रेस्टोरेंट में भी ऐसे ही तड़का लगाया जाता है। आप देख सकते हैं घी अच्छे से धुआं आने तक गर्म हुआ है। तो अब हम इसमें मैंने थोड़ा सा ही प्याज कट करके 2 टेबलस्पून इतना प्याज मैंने बारीक कट करके इसमें ऐड किया है। एक सूखी लाल मिर्ची ऐड कर देनी है हमें इसमें। और यहाँ पे अब हम इसमें थोड़ी सी हाफ टी स्पून इतनी Kashmiri red chilli powder add कर देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और जो हमारी दाल निकाल के रखी थी उसमें हम इस तड़के को पोर कर देंगे। इसमें ऊपर से अब हम एक छोटा पीस बटर का ऐड कर देंगे और फ्रेश धनिया कट करके ऐड करके फ़ौरन इसको हम ढक के रख देंगे। यहाँ पे हमारा दाल तड़का एकदम तैयार है। तो अब हम यहाँ पे jeera rice बनाने लेते हैं। तो उसके लिए एक बोल में मैंने 1.5 कप भर के बासमती चावल लिए हैं और उसमें पानी ऐड करके अच्छे से वॉश करके ले लेंगे। 2-3 पानी से अच्छे से वॉश करके ले लेंगे और वॉश किया हुआ पानी वापस एक बार हम हमारे पौधों में डाल देंगे।
चावल को अच्छे से धोने के बाद यहाँ पे मैंने साफ़ पानी से चावल को पानी में भीगने ही रख दिया है। तो अब हम इसको तड़का लगाने लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक बर्तन में 2 से 3 टेबलस्पून ऑयल लिया है। आप चाहे तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब मैंने इसमें 1 टेबलस्पून भर के जीरा ऐड किया है। जीरा खुशबू आने तक हमें गर्म करके लेना है। जीरा अच्छे से गर्म होते ही अब हम इसमें भिगा के रखे हुए चावल ऐड कर देंगे और इन सबको जीरा और ऑयल में चावल को भूनते रहेंगे। याद रखना है, हमें चावल को तब तक भूनना है जब तक हमारे चावल हेवी नहीं हो जाते। आपको समझ में आ ही जाएगा, चावल मिक्स करते करते आपका हाथ भारी हो जाएगा, तो आप समझ जाना कि यहाँ पे हमें रुक जाना है। हमने यहाँ पे 1.5 कप चावल लिए थे, तो इसलिए हम यहाँ पे 3 कप भर के पानी ऐड कर देंगे। अगर आप कुकर में लगा रहे हैं तो आप 2.5 कप ही पानी ऐड कर देना। और अब हम इनको एक बार मिक्स करके ले लेंगे और स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। तो अब हम यहाँ पे चावल को हाई फ्लेम पे ढक के 7 से 8 मिनट तक बॉईल आने तक रुकेंगे। चावल को बॉईल आते ही एक बार वापस एक बार इसको हम सबको चला के ले लेंगे। और अब हम फ्लेम को मीडियम करके वापस एक बार ढक के 5 मिनट तक कुक होने देंगे। 5 मिनट बाद हम चेक करके ले लेंगे। हमारे चावल आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑलमोस्ट कुक हो चुके हैं। तो अब हम यहाँ पे बिना ढक्कन रखे 4 से 5 मिनट तक ऐसे ही कुक करके लेंगे। 4 से 5 मिनट होने के बाद वापस एक बार हम चेक करके लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे चावल एकदम खिले खिले बने हैं। तो अब हम इसमें बारीक कट करके धनिया पत्ती ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करके लेंगे, क्योंकि jeera rice तो धनिया के बिना एकदम अधूरा है। तो अब हम हमारे jeera rice और dal tadka सर्व करके लेते हैं। और अगर आपको मेरी ये Restaurant Style dal tadka और jeera rice की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे एक लाइक कर देना और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना।